लोग कहते हैं कि समय के साथ दर्द कम हो जाता है, लेकिन सच तो यह है कि समय के साथ में उस दर्द को सहने की आदत हो जाती है। लोगों की कही हुई बातें कभी दिल पर नहीं लेनी चाहिए। लोग अमरूद खरीदते समय भी पूछते हैं कि मीठा तो है, और बाद में उसी अमरूद को नमक लगा करके खा लेते हैं। विचित्र है पर यही सच है। नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों, दर्शकों, मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 23 अप्रैल 2023 के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। तारीख 23 अप्रैल 2023 है और दिन रविवार का है। आज के विशेष उपाय में वर्ष 2023 में बन रहा है GURU CHANDAL YOG. किन राशियों पर इसका असर पड़ने को देखने को मिलेगा वही इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा, तो जरूर मेष से लेकर के मीन राशि अंत तक बने रहिएगा। अब बात करते हैं पंचांग की, तो संवत 2080 का वैशाख शुक्ल पक्ष चल रहा है। तृतीय तिथि रहेगी सुबह के सात बज के अड़तालीस मिनट तक, जिसके बाद में चतुर्थी तिथि आरंभ होगी। रोहिणी नक्षत्र रहेगा रात के बारह बज के सत्ताईस मिनट तक, तो वहीं चंद्रमा वृषभ राशि में स्थित रहेंगे। दोपहर के साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे तक का समय राहुकाल का है, तो वहीं शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार मिलेगा। सबसे पहला मुहूर्त सुबह के समय में नौ बज के ग्यारह मिनट से बारह बज के ग्यारह मिनट और दूसरा मुहूर्त दोपहर में एक बज के इकतालीस मिनट से तीन बज के ग्यारह मिनट तक। ऐसे में दक्षिण दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं आज, तो मान करके चलिए कि आज की यात्रा आपके लिए बहुत सुखद जरूर सिद्ध होगी। पर दिशाशूल दोष जो है वो लग रहा है साउथ वेस्ट दिशा में, नॉर्थ ईस्ट दिशा में और पश्चिम दिशा में। तो इन दिशाओं में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो घी खा करके या सूंघ करके फिर अपनी यात्रा आरंभ करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। अब बात आती है आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज आपको साथ मिल रहा है आश्रय योग का, संख्या केदार योग का, मालवीय योग का, शश योग का, वैशी योग का, लक्ष्मी योग का और अखंड साम्राज्य योग का। अगर आप अभी तक ये इंतजार कर रहे हैं कि कुंडली विश्लेषण करवाना है, पर कैसे मिलूं, कहां मिलूं, क्या ये संभव हो सकता है, मेरे पिताजी आप सभी से मिलने के लिए दिल्ली, कलकत्ता और मुंबई आ रहे हैं। अगर आप इन शहरों में रहते हैं या इन शहरों के आसपास रहते हैं तो आपके लिए ये एक अवसर है। मैं ये कहूंगा कि सुनहरा अवसर है आकर के अपनी कुंडली विश्लेषण करवाने का, अपने जीवन में जो समस्याएं हैं उसका समाधान प्राप्त करने का।
बड़ी बड़ी बातें नहीं कहूंगा, जो सब लोगों ने कहा है, जो काफी लोग जब कुंडली विश्लेषण करवा के जाते हैं बड़े ही गुस्से के साथ में आते हैं कि मेरी ये जो चीज है, मेरी ये जो समस्या है, इसका हल कब होगा, मेरी बहुत बड़ी बिजनेस डील है, क्या ये पास होगी या नहीं होगी। और जब उनको ये कह दिया जाए कि आप कितनी भी एड़ी से चोटी का जोर लगा लीजिए, इस तारीख से पहले जो भी आप करने वाले हैं उसमें आपको सफलता नहीं प्राप्त होगी। इंसान गुस्सा होकर के जाता है, बोलता है कि ये ज्योतिषी तो खराब है। तब तो वो इंसान ये कह करके निकलता है कि ये तो ज्योतिषी गलत है, इन्होंने तो इतना नकारात्मक तरीके से मुझे बताया है कि मैं कोई भी कोशिश कर लूं मेरी सफलता इस समय से पहले मुमकिन नहीं है। ऐसा एक नहीं बहुत लोग कहते हैं। पर जब वही चीज सही सिद्ध होती है, जब जो आपको डेट लिख करके दी जाती है, तारीख तक लिख करके दी जाती है कि इस समय से पहले मुमकिन नहीं होगा, तो मैं आपको यह कह सकता हूं वो पत्थर पर लकीर खींचने जितना ही एक्यूरेट होता है। जब आपको कहा जाता है अगर उसको मान लें तो स्वयं का भला है, नुकसान से बच सकते हैं। यहां पर आपके पास में भी यही अवसर है। कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेने वाले हैं बिजनेस में, फैक्ट्री डालने वाले हैं, पर अभी तक ये सोच रहे हैं कि हर काम के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही है, क्या मैं इसको लेकर के आगे बढ़ूं या नहीं बढ़ूं। आप अपनी जॉब से स्विच करके खुद का बिजनेस खोलना चाहते हैं, नया शोरूम बनाने वाले हैं, स्टार्टअप सोचने वाले हैं, तो इसके लिए समय रहते उपाय कर लेना और सही मार्गदर्शन प्राप्त कर लेना ये आप ही के भले के लिए है। पर यहां पर आपको एक चीज बताना चाहूंगा, चाहे नकारात्मक ही सही, पर जो आपको बताया जाता है वही होता है। इस चीज की आप स्वयं समझ रखें। अगर आपको नुकसान होने वाला है और कोई इंसान आपको समय से पहले बता दे कि ये नुकसान आपको होने वाला है, इससे बच करके चलना ज्यादा बेहतर है, इस तरफ और रुपए मत खर्चिए, इस तरफ अपने कदम मत बढ़ाइए, तो ये जो आपके लिए है, ये आपके लिए चिंतित होकर के जब कोई ज्योतिषी बताता है, आपका भला सोच करके आपको बताता है, आपको प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस देता है, तब उनकी बात सुनना आपके ही हित के लिए है। अपने ही भले के लिए उस बात को फॉलो कर लेना आपके लिए ही फायदेमंद सिद्ध होगा। तो इन चीजों को ध्यान रखते हुए अगर आप कोई ऐसा बड़ा लाइफ डिसीजन लेने वाले हैं और सोच रहे हैं कि अगला कदम अब क्या उठाऊं, तो इससे पहले एक बार मिल लेना, अपनी कुंडली का सही तरीके से विश्लेषण करवा लेना आप ही के लिए बेहतर सिद्ध होगा। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। पर आज ही के दिन यह भी बता दूं कि गुरु राहु चांडाल दोष यहां पर आपके लिए निर्मित हो रहा है कुंडली में। बुध भी वक्री होकर के अस्त हैं आपकी कुंडली में। तो यहां पर ओवरऑल जो आपके लिए सिस्टम है, या ये कहूं कि जो प्रोबेबिलिटी है परसेंटेज की, तो वो आपके लिए 50% सपोर्ट की है।
बिना बात के खर्चे इस समय में उत्पन्न होंगे, सेल्फ डाउट हावी रहेगा, तो भाई बहनों के साथ में समर्थन और साथ को लेकर के खींचतान देखने को मिल सकती है। कोई भी नया बिजनेस शुरू करने वाले हैं या अब शुरू कर चुके हैं तो आज के दिन यह भी कह दूं कि अब 30 अक्टूबर तक लगातार कहीं ना कहीं पे छोटे मोटे एक्सपेंसेस, अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस ये उभर करके सामने आपको आते हुए नजर आ सकते हैं। और ये जो छोटे ऑपरेशनल कॉस्ट को लेकर के लॉसेस होते हैं उसको लेकर के घबराइएगा मत। अगर आगे बढ़ते चले गए तो मान करके चलिए कि जैसे ही 30 अक्टूबर का टाइम पीरियड आपके लिए आगे बढ़ता है, वापस पॉजिटिविटी या ये कहूं कि आपकी सोच से ज्यादा पॉजिटिविटी आपको उस समय में मिल पाएगी। यहां पर यह भी कह सकता हूं कि जो नौकरी पेशा लोग हैं आज के दिन दबाव ज्यादा झेलेंगे। बार बार दिमाग में यही सोच आएगी कि जॉब स्विच कर लेते हैं, रेजिग्नेशन दे देते हैं, आगे अपने आप देख लेंगे, ईश्वर ने चाहा होगा तो वापस दूसरी नौकरी मिलेगी। तो ये गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगले छह महीने तक ये जो दबाव है, प्रेशर है, कहीं ना कहीं पर आपकी इमेज को लेकर के बार बार अटैक है, ये आपको देखने को मिलने वाले हैं। इन चीजों को लेकर के आगे बढ़ते रहिए और ज्यादा घबराइएगा मत। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, मित्र तारा का भी साथ, अष्टक वर्ग में 21 डॉट है, तो वहीं आपके लिए यहां पर गुरु राहु चांडाल दोष भी निर्माण हो रहा है, बुध भी वक्री होकर के अस्त हैं, पर फिर भी आपको ओवरऑल सिचुएशन में यहां पर 100% पॉजिटिविटी के साथ में आगे बढ़ने का चांस मिलने वाला है। सुख सम्मान भी प्राप्त होगा, अच्छे इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी सामने आएगी, self confidence all time high रहेगा, तो हेल्थ वाइज इस समय में समस्या आज के दिन आपको नहीं देखने को मिलने वाली। और ये लगातार 24 तारीख तक आपको देखने को मिलने वाला है कि पूरी पॉजिटिविटी के साथ में आप आगे बढ़ेंगे। यहां पर कोई भी स्पेशल इन्वेस्टमेंट को लेके, प्रॉपर्टी या कमर्शियल प्रॉपर्टी की परचेज को लेकर के आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो इस समय में एक चीज कह दूं कि पेपर वर्क को दो बार पढ़ लीजिए, उसके बाद में वर्किंग डे जब मंडे आएगा उस समय एक बार लीगल काउंसलिंग लेकर के फिर साइन करने के लिए आगे बढ़िएगा। किसी के दबाव में आकर के अभी कोई भी ऐसे डिसीजंस मत लीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं, वहीं गुरु राहु चांडाल दोष भी आपके लिए निर्मित हो रहा है। तो यहां पर आपको एक चीज कह दूं कि ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर 67% सपोर्टिव है। खर्चे इस समय में ज्यादा बढ़ेंगे, ऑपरेशनल कॉस्ट आपके लिए ज्यादा बढ़ जाएगी, तो वहीं घर परिवार के अंदर ही खींचतान या कलेश के वातावरण आपको इस समय में उत्पन्न होते हुए नजर आ सकते हैं। अपनी हेल्थ को लेकर के आपको बहुत ज्यादा सावधान रहना है। और दूसरा, घर में किसी को भी किसी भी तरीके से कुछ गलत उत्तर देना, कुछ गलत कह देना, इससे आपको बचना है। यहां पर डिप्लोमैटिक रहेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेहतर है। न्यूट्रल आंसर्स दीजिए, अपने आप को पहले सेव कीजिए तो आपके लिए ज्यादा बेहतर इस समय को आप बना सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं, ज्यादा से ज्यादा थकान और उसी के साथ में चेस्ट को लेकर के आपको परेशानी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा नेगेटिव इफेक्ट आपके लिए ज्यादा नहीं कहूंगा, पर 30 अक्टूबर तक फिर भी आपको सावधानी के साथ में आगे बढ़ने की राय दूंगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो आपके लिए 11th house में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आपके लिए यहां पर बन रही है वो है 70% पॉजिटिविटी की। यहां पर गुरु राहु चांडाल दोष भी निर्मित हो रहा है आपके लिए, तो इसी के कारण ये कहूंगा कि 30 अक्टूबर तक का जो समय है उसके अंदर आपको सोच समझ करके आगे बढ़ने की जरूरत पड़ेगी। पर इसी का राशिफल मेरे चैनल पर पहले से ही उपलब्ध है। अगर आप ये समझना चाहते हैं कि गुरु का प्रभाव क्या पड़ने वाला है आपकी राशि पर, तो उस एपिसोड को जरूर देखिएगा। अब बात होती है आज के दिन की, तो यहां पर सेहत का तो लाभ आपको मिलने ही वाला है, वहीं अच्छी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेगी। बिजनेस को लेकर के अगर आगे बढ़ने की सोच जो है आपकी, वो इस समय में कहीं ना कहीं आपको एक पॉजिटिव थॉट के साथ में, एक पॉजिटिव मोटिवेशन के साथ में आगे जरूर बढ़ाती हुई नजर आने वाली है। यहां पर यह भी कह दूं कि लॉसेस से इस समय आप पूरी तरीके से सुरक्षित रहेंगे, तो वहीं पर अपने छोटे भाई बहन हैं उनका कहीं ना कहीं साथ हुआ, सम्मान हुआ, समर्पण हुआ, वो देखने में आपको परेशानी हो सकती है। जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं शायद उस तरीके से आपको सपोर्ट ना मिल पाए। पर इन चीज़ों को लेकर के ज़्यादा घबराइएगा मत, बस 2 दिन और की बात है। जैसे ही 27 हो जाएगा, यहाँ पर कर्क राशि का चंद्रमा आएगा, वहां से ही आपके लिए सिचुएशन वापस पॉजिटिव जरूर हो जाएगी। यहाँ पे शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। अब बात करते हैं सिंह राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से 10th house में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिविटी के साथ में आगे बढ़ रही है। पर यहां पर दो चीजों का ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहले तो बुध ग्रह वक्री होकर के अस्त हैं, दूसरा गुरु राहु चांडाल दोष भी आपके लिए यहां पर निर्माण हो रहा है, पर इन दोनों का ही असर आपको ज्यादा भीषण तरीके से नहीं देखने को मिलने वाला। ज्यादा जानकारी के लिए अपनी राशि का एपिसोड तो आप देख ही सकते हैं, पर अपनी कुंडली के अंदर भी आपको ये देखना ज्यादा जरूरी है कि आपके लिए क्या सिचुएशंस आगे डेवलप होने वाली हैं। पर जहां तक आज की बात करें तो कहीं ना कहीं पे सेल्फ कॉन्फिडेंस आपको ज्यादा मिलेगा, सेटिस्फैक्शन देखने को मिलेगा। अपने घर परिवार में कोई भी इन्वेस्टमेंट की जो सोच है या फिर इनकम की जो सोच है वो बढ़ती हुई नजर आएगी। अच्छी इनकम भी कमाने का मौका मिलेगा, तो नौकरी करने वाला भी कहीं ना कहीं पे इंक्रीमेंट मिल जाना, बोनस मिल जाना, इस चीज से बहुत ज्यादा खुश हो सकता है। अगर इस बात को लेकर के अगर आप परेशान थे कि इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, आज के दिन अगर जो शोरूम्स में काम करते हैं, कार शोरूम्स में काम करते हैं, दुकानों पर काम करते हैं, वो अपने मालिक के पास में जाकर के बात कर सकते हैं कि किसी तरीके से अगर उनकी सैलरी बढ़ाई जा सके तो ज़्यादा बेहतर है। दबाव नहीं डालना है, पर अपने आप को क्लियरली आपको बताने की ज़रूरत है, कम्युनिकेट करने की ज़रूरत है, तो आपके लिए सिचुएशन अपने आप ही बेहतर बन जाएगी। पारिवारिक तौर पर अगर बात करें, दाम्पत्य जीवन में बात करें, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा आज के दिन प्रॉफिटेबल या ये कहें कि फेवरेबल रहेगा। प्रॉफिटेबल शब्द शायद गलत हो जाएगा, पर फेवरेबल ज़्यादा रहेगा ये समय आपके लिए। व्यापार वर्ग के लोग आज के दिन अगर कोई भी नई चीज़ करना चाहते हैं, खास तौर पे सोशल मीडिया के द्वारा प्रमोशन करके अपनी सेल्स बढ़ाना चाहते हैं, तो आज के दिन का आप उपयोग कीजिए, आपको ज़रूर इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 67% सपोर्ट की है। कहीं ना कहीं इस समय में बिना बात के खर्चे उत्पन्न होते नजर आएंगे और यही सिचुएशन लगातार आपको देखने को मिलने वाली है। छाती में दर्द, यात्राओं में असुविधा, कहीं ना कहीं पे अपने सीनियर्स से आज के दिन परेशानी उत्पन्न होती हुई नजर आएगी। तो वहीं पे घर परिवार के अंदर भी जो बड़े हैं वो भी आज के दिन साथ नहीं निभाए, ये समस्या आपको देखने को मिल सकती है। आप अपनी समस्या लेकर के जाएं और आपको वहां से हटा दिया जाए, धुतकार दिया जाए, या फिर ये कहें कि सीधा जो जवाब चाहते थे वो ना मिले, इसकी संभावनाएं ज़्यादा इस समय में बन रही हैं, जिसके कारण कंफ्यूजन हो, मानसिक परेशानी हो, या फिर सेल्फ इमेज को कहीं ना कहीं पे अटैक महसूस होता हो, तो वो सिचुएशंस इस समय में आपके लिए उत्पन्न हो रही हैं। यहां पर यह भी कहूंगा, जो भी व्यापारी वर्ग का आदमी है बहुत सोच समझ करके आगे बढ़े, अपने स्टॉक के क्लियरेंस की तरफ अगर ज़्यादा ध्यान दे तो बेहतर है, अगर नहीं ध्यान दे तो आज के दिन लॉसेज आपको झेलने पड़ सकते हैं और ये लॉसेज की संभावनाएं कल के दिन तक आपके लिए रहने वाली हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं तुला राशि की। आपके लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आपके लिए यहां पर बन रही है वो है आपके लिए 67% सपोर्ट की। अब सेवेंथ हाउस में गुरु राहु चांडाल दोष भी बन रहा है, बुध भी वक्री होकर के अस्त है, तो इसके कारण नेगेटिव कहीं ना कहीं पे सिचुएशंस देखने को मिल सकती हैं। पर फिर भी ये कहूंगा कि जो भी इंसान आज के दिन टेलीकम्युनिकेशन का काम करता है, टेलीकम्युनिकेशन कंपनी में काम करता है, मोबाइल फोन्स या तो फिर जो उपकरण है, बेसिकली जो चाहे वाईफाई उपकरण हो गए, वाईफाई सॉल्यूशंस देते हैं, टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशंस देते हैं, आज के दिन आपके लिए कहीं ना कहीं ज़्यादा परेशानियां उत्पन्न होने वाली हैं।
आपने जो कॉन्ट्रैक्ट लिए उनको सही तरीके से पूरा ना कर पाए या आपने कॉन्ट्रैक्ट जो किए थे उसके अंदर शॉर्टफॉल्स के कारण लीगल ट्रबल आपके लिए खड़ी हो सकती है। तो वहीं पे सांस की समस्या, दस्त की समस्या, बवासीर की समस्या ये भी उत्पन्न होती हुई नजर आएगी और अपने काम के अंदर ही फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अपने टीम मेंबर्स पर आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर गुस्सा होंगे, जिसके कारण कहीं ना कहीं जो सपोर्ट है टीम का वो आपसे छीन सकता है। यहाँ पर यह भी कहूँगा कि जीवन साथी के साथ में वाद विवाद उत्पन्न होने की समस्या ये आपके लिए यहाँ पर जागृत हो रही है। बहुत सोच समझ करके कहें, अपने शब्दों को दो बार सोचें उसके बाद में कुछ कहें तो ज़्यादा बेहतर है, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं, वो वाली सिचुएशन आपको देखने को मिल जाएगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स, ओवरऑल 100% पॉजिटिविटी के साथ में आगे बढ़ने का दिन है। पर यहां पर सिक्स्थ हाउस में गुरु राहु चांडाल दोष भी निर्मित हो रहा है, बुध भी वक्री होकर के अस्त हैं, तो कहीं ना कहीं इस समय में सिचुएशंस फेवरेबल होने के साथ साथ में आपके लिए शॉर्टफॉल्स भी देखने को मिलेंगे। सेवेंथ हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद कहूंगा कि मिले जुले प्रभाव यहां पर मिलने की संभावनाएं आपके लिए है। यात्राएं चाहे सुखद होंगी, खाना पीना शानदार होगा, पर परिवार से कहीं ना कहीं परेशानी यहां पर उत्पन्न होती हुई नजर आएगी। ऐसे समय में खास तौर पर बड़े भाई बहनों का समर्थन ना मिलना, सपोर्ट ना मिलना, या उनको आपने कोई रिक्वेस्ट की है, हेल्प मांगी है, वो हेल्प देने से मना कर दें, तो ये समस्याएं इस समय में आपके लिए उत्पन्न हो सकती हैं। तो वहीं कोई भी यहाँ पर हेल्थ को लेकर के परेशानी ये आपके लिए उत्पन्न होती हुई नजर आएगी, तो इसके लिए पहले ही सावधान रहें। यहाँ पर जो भी लोग आज मार्केट में उतर करके पैसा वापस प्राप्त करने की कोशिश करेंगे, या तो फिर ये कहूं कि जो आपने अपने बिजनेस एसोसिएट्स को या लोगों को जो पैसे दिए थे आज वापस कलेक्शन के लिए बाहर निकल रहे हैं, तो उम्मीद जो आप कर रहे थे वो उम्मीद आज आपकी पूरी नहीं होने वाली, सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा, जिसके कारण जिन लोगों के पास में पहुंच रहे हैं उन पर गुस्सा कर देना या फिर कुछ कह देना और रिश्ते खराब होने तक की कगार ला देना, ये सिचुएशंस यहाँ पर उत्पन्न हो सकती हैं, पर उसको संभालते हुए आपको आगे बढ़ना है। यहाँ पर प्रॉपर्टी को लेकर के अगर कोई भी आप डीलिंग कर रहे हैं तो आपको कहूँगा 30 अक्टूबर तक कम से कम अपने आप को बचा करके रखें। तो वही कम्युनिकेशन करने की जो बात होती है, किसी से बात कर रहे हैं और मनमुटाव हो गया है, टेलीकम्युनिकेशन के अंदर कहीं प्रॉब्लम हो गई है, या मेल जो आप करते हैं मेल के अंदर कोई सेंसिटिव डेटा आपने लीक कर दिया है, तो इसके लिए वापस जो बेहतर समय आपको देखने को मिलेगा वो 15 तारीख को अगले महीने देखने को मिलेगा। वहां तक सिचुएशन से जूझना आपको पड़ सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए प्योर व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2।
अब बात करते हैं धनु राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पर 100% पॉजिटिव बन रही है। वहीं ये कहूंगा आपके लिए आज के दिन अपने कंपटीशन को परास्त करने की कोई भी आप कोशिश करें तो आप उसमें जरूर शानदार सफलता प्राप्त करेंगे। यंगस्टर्स जो हैं अपनी रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं या तो फिर दोस्ती को अब रिलेशनशिप में लेके आना चाहते हैं, तो उसके लिए जो भी आप प्रयास कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिल सकती है। यहाँ पर यात्राएं भी आपकी सुविधापूर्ण रहेंगी, परिवार का भी साथ मिलेगा, तो सांसारिक सुख सुविधाएं और नेम और फेम की प्राप्ति भी इस समय में आपके लिए संभव है। यहाँ पर जो भी व्यापारी वर्ग का आदमी है, जो कोशिश आज के दिन करेंगे, यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि सोशल मीडिया पर चाहे नेगेटिव पब्लिसिटी ही क्यों ना हो, पर वो पब्लिसिटी कहलाती है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए अगर आज के दिन आगे बढ़ें, घबराए नहीं अपने प्रमोशन से या फिर जो आप कैंपेन चला रहे हैं उससे, तो आपको शानदार सफलता जरूर मिलेगी। जो आपकी ख्वाहिश है, जो आप कमाई करना चाहते हैं, वो आज के दिन आपको जरूर मिल जाएंगी। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो मकर राशि के लिए राशि भाव से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का भी साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए ओनली एंड ओनली 28% सपोर्ट की बन रही है। यहां से लेकर के अगली 30 अक्टूबर तक, क्योंकि आपको गुरु राहु चांडाल दोष भी उत्पन्न हो रहा है, बुध भी वक्री होकर के अस्त हैं, तो सबसे पहले बुध की सिचुएशन 15 अप्रैल तक आपको नेगेटिव देखने को मिलेगी। तो वहीं गुरु राहु चांडाल दोष से कहीं ना कहीं हम बात करें जब रिलीफ की, तो ये 30 अक्टूबर तक लगातार देखने को मिलने वाला है। फिजूल खर्ची हो, अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस हो, यहाँ पर हेल्थ को लेकर के परेशानियां हो, ये आपको उठती हुई नजर आ सकती है। ऐसे समय में जुआ खेलते हैं, सट्टा खेलते हैं, तो आपको खास तौर पे दूरी बना लेना ज्यादा बेहतर रहेगा, वरना ये हो सकता है कि कमाया तो कम था, वापस देना बहुत ज्यादा पड़ जाए, जो अब गवारा ना हो। यहां पर यह भी कहूंगा कि चिंताग्रस्त होना, अपने बच्चों को लेकर के, उनकी पढ़ाई को लेकर के परेशानी ज्यादा उत्पन्न होती हुई नजर आएगी, जिसके कारण उनके साथ में मतभेद होना या तो फिर अपने बच्चों को हॉस्टल में भेजने तक की नौबत आ जाना, ये देखने को मिल सकती है। तो इसके लिए पहले ही सावधान रहें, समझाएं और बहुत ही ज्यादा ओवर या तो फिर ये कहूं कि विस्फोटक रिएक्शन देने से बचें। यहां पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। आपके लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 40 डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए यहां पर ओनली एंड ओनली 35% सपोर्ट की है।
यहीं पर बुध भी वक्री होकर के अस्त हैं, गुरु राहु चांडाल दोष भी निर्मित हो रहा है। सेल्फ कॉन्फिडेंस को बहुत बड़ा धक्का लग सकता है। यहां पर प्लानिंग को ऑन ग्राउंड रियलाइजेशन पर लाना, या फिर ये कहूं कि अपनी प्लान को एक्शन में लाने की कोशिश जो है वो यहां पर आपकी सफल होती हुई नजर नहीं आएगी। पर इसके लिए दिल मत छोटा कीजिएगा, समय का साथ बहुत ज्यादा इस पर निर्भर करता है। समय जब सही हो तो बड़ी से बड़ी गलती भी छोड़ दी जाती है, और जब समय खराब हो तो छोटी से छोटी गलती भी पकड़ ली जाती है। तो वही सिचुएशन यहां पर आपके लिए भी उत्पन्न हो रही है। एक फाइनेंशियल लॉसेस की बात कहें, साथ ना मिलने की बात कहें, हेल्थ वाइज परेशान होने की बात कहें, तो वहीं पर माताजी के साथ की बात कहें, इन चीज़ों को लेकर के परेशानियां ज़्यादा उत्पन्न हो रही हैं और ये कहीं ना कहीं मेंटली आपको टॉर्चर करने का काम ज़्यादा करने वाली हैं। ऐसे समय में अपने सोशल सर्कल को फैलाने का नहीं बल्कि जो ऑलरेडी है उसको सही तरीके से मेंटेन करने का समय है। और आज रविवार का दिन आपको साथ मिल रहा है, तो ऐसे में जो आपके दोस्त हैं, जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, उनको मिलना, फ़ोन पे बात कर लेना कहीं ना कहीं आपके लिए बेटर सिद्ध हो सकता है। आपके लिए एक तरीके से ये कहें कि फेवरेबल बन सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए राशि भाव से यहां पर थर्ड हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 36 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन जो यहां पर आपके लिए बन रही है वो है 100% पॉजिटिविटी की। यहां पर धन संपत्ति का लाभ भी मिलने वाला है। नई प्रॉपर्टी को परचेज करने की कोशिश करें तो वो भी इस समय में आपके लिए मुमकिन होता हुआ नजर आ सकता है। लोन प्राप्त करना चाहते हैं, परेशानियां देख रहे थे, कल का दिन आपके पास में और है, उसके अंदर अगर आप ट्राई करें तो लोन भी आपको मिल सकता है। वहीं इमोशनल बहुत ज्यादा होंगे, स्ट्रगल्स जो है जिंदगी की उनको याद करते हुए, पुरानी बातों को याद करते हुए आज के दिन को आप बिताएंगे अपने बच्चों के साथ में, अपने लाइफ पार्टनर के साथ में शेयर कीजिएगा इन बातों को, कहीं ना कहीं पर मन भी हल्का होगा, तो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट और फुलफिलमेंट भी आपको आज के दिन देखने को जरूर मिलेगा। यहां पर यह भी कहूंगा कि दोस्तों के साथ में, परिवारजन के साथ में अगर बाहर कहीं घूमने जाते हैं या उनके साथ में थोड़ा टाइम स्पेंड करें तो आपके लिए और ज़्यादा बेहतर बन सकता है दिन। सेल्फ कॉन्फिडेंस ही नहीं बल्कि रिलीफ हो, जहां पर आज पहुंच चुके हैं उस चीज़ को अप्रिशिएट करना, ग्रैटिट्यूड दिखाना, उसकी आपके पास में यहां पर मौका उपलब्ध हो रहा है। इस मौके को ऐसे ही गवा मत दीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। वर्ष 2023 के अप्रैल महीने में बेहद ही अशुभ GURU CHANDAL YOG का निर्माण हो रहा है और इसका असर आपके जीवन के साथ साथ में देश और दुनिया पर भी पड़ेगा और ये आपको जरूर देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों है?
ज्योतिष शास्त्र में कई अशुभ योगों के बारे में आपको ज्ञान बताया जाता है, आपको यह बताया जाता है कि इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, और उन्हीं में से एक गुरु राहु चांडाल दोष, या ये कहें कि गुरु चांडाल योग, ये निर्मित होने जा रहा है। और ये अशुभ योग निर्माण होगा 2023 में अप्रैल महीने की 23 तारीख को। और ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक नए साल पर 12 महीने में से 6 महीने तक देवगुरु बृहस्पति राहु के साथ में मेष राशि में विराजमान रहेंगे। ऐसे में इस साल गुरु चांडाल योग निर्मित होगा और ये कुंडली की एक बड़ी विसंगति मानी जाती है, जिसकी वजह से सुख सुविधाओं में, जीवन में आगे बढ़ने में कठिनाइयां देखने को मिलती है, बुरा आचरण और अवैध गतिविधियों में शामिल होने की आशंका बढ़ जाती है। जब कुंडली में बृहस्पति और राहु एक साथ में किसी भी राशि में या भाव में होते हैं तो कुंडली में चांडाल योग का निर्माण होता है, जिसे गुरु राहु चांडाल दोष भी कहा जाता है। तो वही अभी इस समय में यानी कि 23 अप्रैल 2023 से निर्मित हो रहा है। तो अब कब बन रहा है ये योग, क्या इससे आपको करना चाहिए जिससे आप बच सकें, उन सभी की जानकारी आपको दे रहा हूं। सबसे पहले गुरु चांडाल योग का निर्माण ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जैसे ही देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 22 तारीख को, तो वहां पर ये जो परिवर्तन है मेष राशि में बृहस्पति देव आएंगे, प्रवेश करेंगे। अब वहां पर पहले से ही राहु उपस्थित हैं, विराजमान हैं, तो ऐसे में गुरु और राहु का युति संबंध ये गुरु राहु चांडाल दोष को निर्मित करेगा, जिसके कारण इस योग को आने वाले 23 अप्रैल से आगे जा करके 6 महीने तक आपको भीषण प्रभाव कहें या तो फिर कहीं ना कहीं पे इसके कारण जो परेशानियां हैं वो आपको देखने को मिलेगी। और ये जो 6 महीने हैं बेहद सावधानी के साथ में आपको बताने होंगे। देश और दुनिया पर भी इसका असर देखने को मिलेगा। तो ये योग यहां पर 6 महीने की जो अवधि कह रहा हूं वो 23 अप्रैल 2023 से शुरू होकर के 30 अक्टूबर 2023 तक रहेगी। ऐसे में स्टॉक मार्केट में उथल-पुथल बहुत ज्यादा होगी। शेयर मार्केट से संबंधित कोई भी काम कर रहे हैं तो आपको इस दौरान सबसे ज्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। फिर बात आती है काल पुरुष कुंडली की, तो इसके मुताबिक चांडाल योग क्या है? तो इस बार लग्न भाव में चांडाल योग बन रहा है, जिसका असर वैश्विक स्तर पर भी आपको देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा देश और दुनिया की बात करें तो कई जगहों पर सरकारों को प्रजा का विरोध झेलना पड़ेगा, प्रोटेस्ट देखने पड़ेंगे और ये प्रोटेस्ट उग्र होते हुए नजर आएंगे। और इसके अलावा देशों में सिविल वॉर भी हो सकता है। भारत में भी सरकार को विरोध का सामना करना पड़ेगा, चाहे करंट गवर्नमेंट की बात कहें या तो फिर ऑपोजिशन की बात कहें, तो यहां पर दोनों ही तरफ पार्टीज जो हैं बहुत ही ज्यादा प्रोटेस्ट और कहीं ना कहीं पे प्रजा से संबंध टूटता हुआ देखेंगी। इसके साथ ही यूरोपीय देश जो हैं 2023 उनके लिए भी शुभ नहीं है।
वैश्विक स्तर पर महंगाई तो बढ़ रही है ही, जो आप पाकिस्तान में देख रहे हैं सिचुएशन बद से बदतर होती हुई चल रही है, तो वही सिचुएशन आगे दूसरी जगहों पर, दूसरे देशों पर भी फैलती हुई नजर आ सकती है। वहीं आतंकी घटनाएं जो हैं वो इस समय में तेजी पकड़ सकती हैं। अब बात करते हैं कौन सी वो राशियां हैं जिन पर गुरु राहु चांडाल दोष का असर सबसे ज्यादा होगा। सबसे पहले बात होगी मेष राशि की। तो गुरु चांडाल योग का निर्माण आपकी राशि में ही हो रहा है, तो ऐसे में इस समय में, या ये कहूं कि 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि वाले आप सभी लोगों को मन में अशांति रहेगी, शारीरिक कष्टों का सामना करना पड़ेगा, तो वहीं आर्थिक नुकसान भी इस समय में उठाना पड़ सकता है, इसकी संभावना है। अब बात होती है मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि वाले लोगों के जीवन पर भी गुरु चांडाल योग का नकारात्मक प्रभाव जरूर पड़ेगा। आपको अशुभ समाचार सुनने को मिल सकते हैं, आर्थिक नुकसान की भी यहां पर प्रबल संभावना है, तो रोजी रोजगार में भी समस्याएं उत्पन्न होती रहेंगी 30 अक्टूबर 2023 के अंत तक। अब बात होती है धनु राशि की, तो गुरु चांडाल योग के प्रभाव से धनु राशि वालों के लिए जीवन की शुभता भी अशुभता में बदल सकती है। दुर्घटना की संभावना इस समय में उत्पन्न होंगी। घर में मांगलिक कार्य कोई भी है तो उसमें अड़चने देखने को मिलेगी और वाहन चलाते समय खास तौर पर विशेष सावधानी बरतनी इस समय में आपको चाहिए है। स्वयं का या दूसरों का नुकसान इस समय में मुमकिन है और इसके कारण कानूनी कार्रवाई होने की संभावनाएं प्रबल रूप ले रही हैं। व्यापारी वर्ग के जो भी हैं उनको भी यहां पर यही कहूंगा कि खर्चों में वृद्धि इस समय में ज्यादा देखने को मिलेगी, जो आर्थिक परेशानी की जड़ यहां पर आपके लिए बन सकती है। अगर नौकरी करने वाला कोई भी आदमी है तो उसको इस समय में फ्लक्चुएशंस सबसे ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। अब बात आती है कुंभ राशि की, तो कुंभ राशि वाले लोगों को गुरु चांडाल योग से सावधान रहने की जरूरत है। इस योग के कारण आपके आत्मविश्वास में कमी आ सकती है, मन अशांत रह सकता है, सेल्फ डाउट हो सकता है, तो वहीं पर सेल्फ इमेज कहें, सेल्फ कॉन्फिडेंस कहें, उसको बहुत ही बड़ा झटका लगने वाला है। आर्थिक स्थिति भी इस समय में आपकी सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहेगी, पर यह भी प्रॉब्लम नहीं होगी कि आप जो एक्सपेक्ट करते हैं उससे बहुत ज्यादा नीचे जा चुके हों या फिर बहुत बड़े लॉसेस ले लें, इसकी संभावनाएं भी इस समय में उत्पन्न नहीं हो रही। पर यहां पर कोई भी विशेष निवेश को लेकर के आप योजना बना रहे हैं तो वहां पर आपको पहले ही थोड़ा सावधान होने की जरूरत है। कहीं पर भी कोई भी साइन करने से पहले बहुत ज्यादा सोचिएगा। अब यह बात होती है कि गुरु चांडाल दोष के कारण जो समस्याएं उत्पन्न होने वाली है वो आपको अब मालूम है, पर अब बात आती है उपाय की।
कम से कम जो भी परेशानियां आप देखें उससे निजात पाने का तरीका तो आपको मालूम हो। तो इस योग को शांत करने के लिए चांडाल दोष निवारण की पूजा आपको करनी चाहिए है। इस पूजा को करने से गुरु चांडाल योग के प्रभाव को काफी हद तक कम किया जा सकता है। गुरु चांडाल योग शांति की पूजा किसी योग्य ब्राह्मण से आप करवाएं तो और भी ज्यादा बेहतर है। और इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति की स्थिति शुभ है तो ब्राह्मणों को दान आप जरूर करें, तो इससे भी इस दोष में काफी हद तक आपको रिलीफ मिल सकता है। ऐसे स्थिति में आपको गुरुवार के दिन में केले का पेड़ अपने घर में या घर के परिसर में लगाना चाहिए, उसकी पूजा करनी चाहिए। अपनी कुंडली में अगर चांडाल योग बन रहा है तो आपको गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा जरूर करनी चाहिए और पूजा के दौरान उन्हें पीले चंदन आपको अर्पित करने चाहिए। आज के एपिसोड में बस इतना ही। हमेशा यह ध्यान रखिएगा कि जो भी समस्या है उसका समाधान जरूर होगा। कोई भी ताला बिना चाबी के नहीं बनता। हमेशा ईश्वर सबसे कठिन चुनौतियां उन्हीं को देते हैं जो उस चुनौती से बाहर निकल सकते हैं। इन बातों को अगर याद रखें, ध्यान में रखें, तो समझ में आ जाएगा कि जो नेगेटिव फेस आप झेलते हैं उससे बाहर निकलने का रास्ता भी आपके लिए पहले से उपस्थित है। पर समस्या इतनी सी है कि जब समस्याओं के भंवर में अटकता है इंसान, तब समाधान खोजने पर भी ढूंढ नहीं पाता। बस यही समस्या के समाधान के लिए हम आपकी सेवा के लिए उपस्थित रहते हैं। चलिए, अब हमेशा की तरह प्रार्थना तो यही रहेगी कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।